दोस्तों कती सराप घोटाला मामले में तिहाट जेल में बन दिल्ली के कुर्ण डिप्टी सीय मनीच शोध्या एक बार फिर चर्चा में हैं इस बीच उनका एक तहल का मचाने वाला पत्र सामने आया जो सुर्क्यों में चाया है और शोशल मीडिया के सभी प्लैटफों पर तेदी से वाइरल हो रहा है नमश्कार दोस्तों मैं हिमान सीक शपाप के साथ आप देख रहे हैं जनता की अवाज दोस्तों मनीच शोध्या ने अपने इस पत्र में केंदर की मोधी सरकार पर खुले आम हमला बोला है मनीच शोध्या ने साफ सब्दों में कहे दिया कि अगर लोग कल्यान कारी और जन हितैशी योजनाओ पर अमल हुआ तो चोती पास राजा का राजमेर हिल जाएगा बता दे कि से पहले सिये मर्विंद केजरिवाल भी चोती पास राजा की काहने सुना चुके है दोस्तो कवीता की शुरुआत में लिखा है अगर हर गरीब को मिली किताब तो नफरत की आंधी कौन फैलाएगा सब के हातों को मिल गया काम तो सड़कों पर तलवारे कौन लहराएगा अगर पढ़ गया हर गरीब का बच्चा तो चोती पास राजा का राजमेल ही जाएगा मनिश शोद्या की सकवीता को ग्राफिक्स के जरिये बनाया गया है सीएम अर्विं केजरिवाल ने अपने ओफिशल ट्वीटर अकाउंट से इसे शेयर किया है पत्र को शेयर कर लिखा है कि जेल से मनिश जी का पत्र दोस्तों अब इस पर लोगों की परतिक्रिया सामने आ रही है गोरफ प्रासर नाम की यूजर ने लिखा कि जेल के अंदर अभी तक मसाज की विवस्ता थी परन्तु अब तो ग्राफिक्स डिजाइनर की भी विवस्ता हो गई क्या डोक्टर शेख बी जेपी यूजर ने लिखा कि सतेंदर जैन नहीं लिखते बस पूछ रहा हूं मयंग सरफ इक्यावन ने लिखा कि किसी के हिससे शीश महलाया किसी के हिससे प्रनीती चोपडा आई बस मनिश शोद्या ही बदनसीब था उसके हिससे तिहाड जेल आई दोस्तो यह पहली बार नहीं है जब मनिश शोद्या ने तिहाड जेल से पत्र लिखा हो वे पहले भी पत्र लिख चुके है पिछले महिने उन्होंने जैसे पत्र लिकर पी-म मोधी पर निसाना साधा था चिठी में सिशोदिया ने लिखा कि पी-म का काम पढ़ा लिखा होना देश के लिए बेद्खत अनाक है कहा मोधी जी विज्ञान की बाते नहीं समझते वे शिक्षा का महतब नहीं समझते उन्होंने कहा था कि भारत की तरक्षी के लिए पढ़ा लिखा PM होना जरूरी है आपको बता दे कि CBI ने मनिश शोदिया को 26 फरवरी को गिरक्तार किया था दिल्ली सरकार की विवादि शराब नीती में कथित घोटाले के मामले में ये कारवाई की गई दोस्तों पिछले हफते मनिश शोदिया की नियाई खिरासत अबदी 2 जुन तक बढ़ा दी गई थी दोस्तों मनिश शोदिया का यह पत्र ऐसे समय में सामने आया जब आज ED की उस चार्ट सीट पर सुनवाई होने जा रही है जिसमें पूर्व डिप्टी सीएम को आरोपी बनाया गया है ऐसे में अगर फैसला सोदिया की खिलाप आता है तो केज जिवार पहले से ही है बताने के लिए त्यार होंगे कि मोधी सरकार उन्हें फसाने की कोशिश कर रही है आप किस पर क्या रहा है हमें कमेंट कर जरूर बताए और बागी खबर उखली देखते रहे हैं जनता की अवाज जनता की अवाज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें साथ की बैल आइकन जरूर दबाएं